हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल modest maths में। दोस्तों आज मैं आप लोगों को एवरेज के पार्ट फोर को कराने वाला हूं, जिसमें आज हम लोग देखेंगे वर्ग तथा घनों के औसत को निकालना। ठीक है, तो देखिए इसमें कुछ फार्मूला हम लोग को यूज करने वाले हैं, जो देखते हैं हम लोग क्या है। सबसे पहले देखिए बेसिक फार्मूला जो था औसत का, वो क्या होता है, योग बटा एन। vargo ka ausat निकालना है तो n plus one into two n plus one by six का यूज करेंगे। वर्गों का अगर योग निकालने बोल दिया जाए तो बस फॉर्मूला में जो एन है वो एक एक्स्ट्रा यहाँ पे देखिए लगा हुआ है, ये लग जाएगा आपका। ठीक है, बाकी सेम रहेगा ऊपर के जैसा। ghano ka ausat निकालने बोला जाए तो n into n plus one का होल square और बटे में चार। ठीक है, अगर वही घन का योग बोलने निकालने बोला जाए तो बस एक एन को एक्स्ट्रा लगा लेंगे पहले में। ये चार फॉर्मूला आपको, पांच फॉर्मूला ध्यान रखना है। तो चलिए देखते हैं हम लोग आगे अब क्वेश्चन को। क्वेश्चन देखिए हम लोग के पास आ गया है, एक का square, दो का square, तीन का square, चार का square, डॉट डॉट कहाँ तक है ये, दस का square तक। तो दस का square तक बोल रहा है क्या, इसमें निकालना है हम लोग को औसत। दस का square तक दिया हुआ और इसका औसत हम लोग से पूछ रहा है। तो औसत वाला और वर्ग का, ठीक है, तो वर्ग का औसत का फॉर्मूला क्या था हम लोग देखे थे अभी, ये देखिए n plus one into two n plus one और बटे में क्या सिक्स। एन के जगह क्या लेना, लास्ट का नंबर लेना है आपको। लास्ट का नंबर मतलब सिर्फ नंबर, square को नहीं। तो देखिए दस एन होगा और प्लस एक मतलब क्या हो जाएगा ग्यारह। फिर दस इंटू दो, ये देख रहे हैं टू एन है मतलब कि दो गुना दस बीस, और ये एक जुट जाएगा तो कितना हो जाएगा इक्कीस हो जाएगा। बट्टे में क्या हम लोग के पास छः है। तीन से काटते हैं, देखिए दो बार में तीन से कटता है ये वाला, सात बार में क्या मिलता है हम लोग को यहाँ पे, तो मिलता है सतहत्तर बटे में दो। ऑप्शन देखिए पॉइंट में है तो पॉइंट में चेंज कर देंगे, तो अड़तीस दूना छिहत्तर और एक सतहत्तर, अड़तीस पॉइंट पाँच इसका सही आंसर हो जाएगा। तो क्या बोलेंगे, इसका सही आंसर जो ऑप्शन नंबर सी होगा, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी को क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ में आया होगा। तो देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग कितना सरल तरीके से और बोला जाए तो Short Trick से बना सकते हैं हम लोग। ठीक है, देखिए एक क्वेश्चन है जो आपके प्रैक्टिस के लिए है, सेम उसी टाइप का है। इस क्वेश्चन को ज़रूर बनाएं और आपका जो भी आंसर आता है उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। नेक्स्ट देखिए एक square, दो square, तीन square, चार square, इस प्रकार से कहाँ तक ग्यारह square. अब निकालना क्या है हम लोग को, ध्यान दीजिएगा योग निकालना है, यहाँ पे योग पूछ रहा है। ठीक है, तो योग निकाल रहा है और औसत का ही है, सॉरी square का है। तो square के लिए क्या था फॉर्मूला, एन एक एक्स्ट्रा लग जाएगा बस, n into n plus one into two n plus one और बटे में छः। एन क्या लेना है इस बार, ग्यारह लेना है हम लोगों को। तो देखिए ग्यारह, ग्यारह और एक हो जाएगा बारह, और यहाँ पे क्या हो जाएगा ग्यारह दूनी बाईस और एक तेईस, बटे में क्या रहेगा छः रहेगा। छः से काट देते हैं इसको दो बार में, ठीक है। तो गुना करेंगे ग्यारह दूनी बाईस, ठीक है। अब बाईस को तेईस से जब गुना करेंगे तो बाईस तिया देखिए बाईस तिया छियासठ, छः बाईस दूनी चौवालीस और छः पचास, पाँच सौ छः। तो क्या बोलिएगा इसका सही आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी। इस क्वेश्चन का सही आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी पाँच सौ छः। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आया होगा। क्वेश्चन समझ गए, देखिए सेम उसी टाइप का ये क्वेश्चन आपके लिए है, आपके प्रैक्टिस के लिए। इसका प्रैक्टिस करें और आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ये देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री आ गया हम लोग के पास, और ये है अब क्यूब वाला क्वेश्चन, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है ये है क्यूब वाला, ध्यान दीजिएगा। तो क्यूब वाला निकालना क्या है, एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, इस प्रकार से कहाँ तक, सात का क्यूब। और निकालना हम लोग क्या है, इसका औसत एवरेज निकालना है। तो एवरेज का फॉर्मूला क्या था, एवरेज निकालने के लिए फॉर्मूला था एन इंटू क्यूब वाला के लिए एन प्लस वन का होल स्क्वायर और बट्टे में चार, ये है। तो एन क्या लेना है हम लोग को, इस बार सात लेना है। तो क्या हो जाएगा फॉर्मूला, देखिए फॉर्मेट बैठेगा सात, ये देखिए सात अंदर अंदर सात और एक क्या हो जाएगा जुट करके आठ, और आठ का स्क्वायर करना है तो कितना बनेगा चौंसठ, बट्टे में क्या हो जाएगा चार, चार से काटेंगे इसको कटेगा सोलह बार में, ठीक है। सोलह सत्ते कितना हो जाएगा एक सौ बारह। ये समझ रहे हैं कैसे हुआ, देख लीजिएगा फिर से। ये सात का सात लिखे हम लोग, गुना इस प्रकार से सात प्लस एक का स्क्वायर बटे में क्या है चार है। तो इसी को हम लोग देखिए सॉल्व करके डायरेक्ट ऊपर में लिखा हुआ है सात, ये सात और एक ब्रैकेट के अंदर कितना हो जाएगा आठ, और आठ का स्क्वायर कितना बनेगा चौंसठ बनेगा, और बटे में चार। तो यही वाला चीज़ जो है यहाँ पे शॉर्ट करके थोड़ा सा लिखा हुआ है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप सभी को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। समझ गए हैं तो ये आपके लिए क्वेश्चन आ गया है, देखिए आपके प्रैक्टिस के लिए। प्रैक्टिस क्वेश्चन को ज़रूर बनाएं और जो आंसर आता है उसे कमेंट जरूर करें। ये देखिए क्वेश्चन नंबर फोर हम लोग के पास आ चुका है। एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, चार क्यूब, इस प्रकार से आठ का क्यूब तक का क्या निकालना है हम लोग को, इस बार योग निकालना है, सम निकालना है, ठीक है। तो सम के लिए फॉर्मूला क्या था, बस एक एन एक्स्ट्रा लगेगा, n into n into n plus one का होल स्क्वायर बट्टे में चार, ठीक है। तो देखिए एन कितना हम लोग के पास आठ गुना आठ और इंटू में आठ प्लस एक का होल स्क्वायर। देखिए पूरा फॉर्मेट को एक बार लिख ले रहे हैं हम लोग, और बट्टे में चार, ठीक है। चार से कटता है ये कितना बार में, दो बार में। क्या मिला हम लोग को फाइनली, देखिए दो गुना आठ मतलब कि सोलह, और नौ आठ और एक देखिए ब्रैकेट के अंदर नौ, नौ का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा इक्यासी, ठीक है।
अब इसको इंटू करते हैं हम लोग तो क्या मिलता है, ध्यान दीजिएगा, इंटू करने पे सोलह को एक से करते हैं तो क्या मिलता है, सोलह, एक कैरी रहेगा हम लोग के पास, बचा हुआ रहेगा हाथ में, ठीक है। सोलह अठे होता है कितना, एक सौ अट्ठाईस, और एक कितना हो जाएगा, एक सौ उनतीस, मतलब कि एक हज़ार दो सौ छियानवे या बारह सौ छियानवे आप इसको बोल सकते हैं। तो क्या बोलिएगा, इसका सही आंसर कौन सा होगा, option number C. Option number C इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, एक हज़ार दो सौ छियानवे। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन समझ गए तो देखिए सेम उसी फॉर्मेट का, उसी पैटर्न का ये आपके लिए क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का प्रैक्टिस करें और जो भी आंसर आता है उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो दोस्तों आज का ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था। उम्मीद करता हूँ आपको सभी क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आया दोस्तों तो लाइक करें, शेयर करें और हो सके तो कमेंट भी करें कि आपको वीडियो कैसा लगा। इस वीडियो को देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।